हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आज 9 नवंबर को आपका SSC CPO का एग्ज़ाम फ़र्स्ट शिफ्ट का समाप्त हो गया है, जिसका कि मैं आपको 100% रियल और ऑथेंटिक क्वेश्चन जो आपसे आज जीके साइंस करंट अफेयर के पूछे गए थे वो क्वेश्चन करने वाले हैं डिस्कस इस वीडियो में। तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा और जिनका भी आगे एग्जाम है इस वीडियो से आप पता कर सकते हो कि आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आएंगे। तो वीडियो को ध्यान से एंड तक पूरा देखिएगा। पहला क्वेश्चन आया था कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 कहाँ पर आयोजित किया जाएगा, ये क्वेश्चन था। तो आपको पता होगा इस बार जो है 2022 में जो फीफा वर्ल्ड कप वर्ल्ड कप की जो मेज़बानी है वो कतर देश कर रहा है, तो कतर आपका राइट आंसर होगा। इसके साथ थोड़ा डिटेल में बताते हैं कि कतर की मेज़बानी में 20 नवंबर से शुरू हो जाएगा ये। इसका फाइनल मुकाबला 18 दिसंबर को खेला जाएगा 2022 में। फीफा वर्ल्ड कप का यह बाईसवां सीजन होगा। यह टूर्नामेंट पहली बार किसी खाड़ी देश में खेला जा रहा है और उस देश का नाम क्या है, कतर। वही आपसे पूछा गया था। फीफा वर्ल्ड कप 2022 के लिए लाइव को जो है ना वो आधिकारिक शुभंकर बनाया गया है, तो लाइव इसका आधिकारिक शुभंकर है, यह भी पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन आया था I am not मसीहा, ये किसकी पुस्तक है, यानी कि ये किसके ऊपर लिखी गई पुस्तक है, ये आपसे पूछा गया था। तो सोनू सूद जो कि अभिनेता है बॉलीवुड के, इनके ऊपर लिखी गई ये एक पुस्तक है, तो सोनू सूद आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आया था Indian women league sorry Indian women cricket team के जो कैप्टन है 2022 में, वो आपसे पूछा गया है। तो हरमनप्रीत कौर आपका राइट आंसर होगा। हरमनप्रीत कौर आपको पता होगा दोस्तों, ये अभी इंडियन वुमेन क्रिकेट टीम के कैप्टन है, करंट कैप्टन। और अगर आपसे पूछ ले कि करंट विकेट कीपर कौन है इंडियन वुमेन टीम में, तो ऋचा घोष हो जाएगा आंसर। आपसे पूछा गया था कप्तान का नाम, तो हरमनप्रीत कौर आपका राइट आंसर था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आया था आपातकाल में कौन सा आर्टिकल जो है वो लागू नहीं होता है, इस टाइप से कुछ क्वेश्चन देखने को मिला हमें। तो देखिए, जो आपका संविधान का अनुच्छेद तीन सौ उनसठ है, इसमें भारत के राष्ट्रपति को अनुच्छेद 20 और 21 को छोड़कर राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान वो जो है वो जो राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है उसमें जो है ना हमारा जो आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 है ये नहीं उसमें ख़त्म होता है। यही आपसे पूछा गया था, या तो आपसे लैंग्वेज थोड़ा अलग करके पूछा गया होगा, जिनको एग्जैक्ट क्वेश्चन मालूम है बताइएगा, या फिर आपसे ऐसे पूछा गया होगा कि इमरजेंसी के दौरान कौन सा अनुच्छेद लागू नहीं होता, तो आर्टिकल 21 आपका करेक्ट हो जाएगा। किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रियाओं के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। ये हमें आर्टिकल 21 बताता है। आप इस क्वेश्चन की लैंग्वेज जिनको अच्छे से याद है वो कमेंट कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन आया था बक्सर का जो युद्ध हुआ था वो किसके बीच में हुआ था? अब यहाँ पे फेमस क्वेश्चन है हिस्ट्री का, बहुत बार पूछा गया एसएससी के द्वारा। बक्सर का युद्ध 22 और 23 अक्टूबर सत्रह में बक्सर नगर के आसपास ईस्ट इंडिया कंपनी के हेक्टर मुनरो और मुगल तथा नवाबों की सेनाओं के बीच लड़ा गया था। बंगाल के नवाब मीर कासिम, अवध के नवाब सिराजुद्दौला तथा मुगल बादशाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना अंग्रेज कंपनी से लड़ रही थी। तो यही आपसे पूछा गया था किसके बीच हुआ था, तो आपको बता दिया मैंने। अगर ये पूछ ले कब हुआ था तो 22-23 अक्टूबर सत्रह इस युद्ध में जीत किसकी हुई थी वो आपको कमेंट करके बताना है इस वीडियो के। अगला क्वेश्चन आया था कि मैटूर का जो बांध है वो किस नदी पे बना हुआ है, तो मैटूर बांध की बात करते हैं, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है जीके का। मैटूर बांध भारत में कावेरी नदी पर सन 1934 में बनाया गया है, जो तमिलनाडु का सबसे बड़ा बांध है। यह एक विशाल बांध है। अब यहाँ पे ये फेमस क्यों है? क्योंकि तमिलनाडु का सबसे बड़ा बांध है और ये किस पे बना हुआ है? कावेरी पे बना हुआ है, कावेरी नदी पे। यही आपसे पूछा गया था कब बना था, ये बना था 1934 में। अगला एक क्वेश्चन है कि इलेक्शन कमीशन को अपॉइंट कौन करता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन। चुनाव आयुक्त की यहाँ पे बात हो रही है तो इलेक्शन कमीशन की जो नियुक्ति है वो देश के राष्ट्रपति के द्वारा होता है, तो प्रेसिडेंट आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहमनी किंगडम के संस्थापक कौन थे? यानी कि बहमनी जो साम्राज्य है उसके फाउंडर आपसे पूछ रहा है। तो देखिए बहमनी जो साम्राज्य था इसको एक तुर्क अफगान सूबेदार अलाउद्दीन बहमन शाह ने इसकी स्थापना की थी। तो यहाँ पे यही आपसे पूछा गया था, तो नाम क्या होगा? तुर्क अफगान सूबेदार अलाउद्दीन बहमन शाह, ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ज्ञानपीठ अवार्ड 2022 से क्वेश्चन आया कि किस लैंग्वेज में दिए गए थे, इस टाइप से कुछ क्वेश्चन था। पूरा लैंग्वेज जिनको याद है इस क्वेश्चन का कमेंट करके बताइए। देखिए काव्य डेस्क ज्ञानपीठ पुरस्कार चयन समिति ने वर्ष 2021 और वर्ष 2022 के लिए क्रमशः छप्पनवां और सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार की घोषणा की। वर्ष 2021 के लिए असमिया साहित्यकार नीलमणि फूकन को तथा वर्ष 2022 के लिए कोंकणी साहित्यकार दामोदर माउजो को दिए जाने की यहाँ पे घोषणा हुई है। तो एग्जैक्ट क्वेश्चन अगर ये था तो आपका आंसर आपको पता चल गया होगा 2021 का किसे मिला है और 2022 का किसे मिला है। अगर कुछ क्वेश्चन अलग था तो जिनको याद है कमेंट करके बताइएगा। 2000 अगर 22 का पूछा है तो ये आंसर होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोंकणी साहित्यकार दामोदर माउजे। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मोहिनी अट्टम किस राज्य का नृत्य रूप है? शास्त्रीय नृत्य रूप। तो मोहिनी अट्टम की शाब्दिक व्याख्या मोहिनी के नृत्य के रूप में की जाती है। हिंदू पौराणिक गाथा की दिव्य मोहिनी केरल का एक शास्त्रीय एकल नृत्य रूप है। तो केरल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। वीडियो को अभी तक लाइक जिसने भी नहीं किया तो फटाफट से आप पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं तो सबसे पहले।
अगला क्वेश्चन 1991 में किस डांसर को पद्म श्री अवार्ड दिया गया? तो 1991 में डॉक्टर शरीफुनिसा बेगम अंसारी को दिया गया। साहित्य एवं शिक्षा से संबंध है इनका, आंध्र प्रदेश भारत के रहने वाले, आपको पता होगा। अगला एक क्वेश्चन आया कि किस नृत्यकार को 1992 में पुरस्कार प्राप्त हुआ था? अगर ये पूछा है तो सोनल मानसिंह आपका करेक्ट होगा। बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन एसएससी का, बार बार इनसे क्वेश्चन बन रहा है सोनल मानसिंह का। आप रिसेंट में जितने भी एसएससी ने एग्जाम कंडक्ट किए हैं इसमें आपको ये क्वेश्चन कॉमन देखने को मिला होगा सोनल मानसिंह से। इनका जन्म की बात करें तो 30 अप्रैल 1944 को इनका जन्म होता है। एक भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना और गुरु भरतनाट्यम और ओडिसी नृत्य शैली है। उन्हें भारत के राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा सदस्य बनने के लिए नामित किया गया है। वह 1992 में पद्म भूषण, यही आपसे पूछा है, ठीक है, ये आंसर होगा। और 2003 में पद्म विभूषण पाने वाली सबसे कम उम्र की प्राप्तकर्ता है। तो इनका आंसर आपको मिल गया होगा। 1992 का पूछा गया था, पद्म भूषण इन्हें मिला था, सोनल मानसिंह इनका नाम है। अगला क्वेश्चन है अकबर के पिता का नाम, हलवा क्वेश्चन हुमायूं हो जाएगा, हुमायूं के पिता का नाम बाबर हो जाएगा, ठीक है। अनुच्छेद 24 अगर ये पूछा गया है तो देखिए इसका संबंध है कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। चौदह वर्ष से कम आयु के किसी बालक को किसी कारखाने या खा, खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा या किसी अन्य परिसंकट में नियोजन में नहीं लगाया जाएगा। तो इससे आपका संबंधित है ये आर्टिकल 24। पीएच स्केल का जो न्यूट्रल जो कलर है वो कैसा होता है? न्यूट्रल कलर की बात करें पीएच स्केल पे तो ये कलरलेस यानी कि रंगहीन होगा। एक क्वेश्चन आया था यहाँ पे कि एशियाटिक सोसाइटी से क्वेश्चन बना कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के फाउंडर आपसे पूछे गए, तो पूरे एशिया महाद्वीप में एशियाटिक सोसाइटी ज्ञान और अनुसंधान का सबसे पुराना केंद्र है, जिसकी स्थापना इसके founder chairman sir William Jones की पहल पर 1784 में हुई थी। तो यहाँ पे आपका आंसर आपको मिल गया होगा sir William Bent, sir William Jones, और कब हुई थी? 1784, सत्रह सौ चौरासी में। Next question is train to Pakistan book के ऑथर। तो यहाँ पे बहुत बार एसएससी ने रिपीट किया रिसेंट एग्जाम में और आज भी पूछा गया। ट्रेन टू पाकिस्तान जो है ये दोस्तों आप खुशवंत सिंह के द्वारा लिखी गई पुस्तक है, तो खुशवंत सिंह आपका करेक्ट होगा। एक क्वेश्चन देखने को मिला 1907 में मैडम भिखाजी कामा झंडा कहाँ पे इन्होंने फहराया, इस टाइप से कुछ क्वेश्चन था, एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं मिल पाया। भारतीय मूल की पारसी नागरिक थी जिन्होंने लंदन, जर्मनी तथा अमेरिका का भ्रमण किया और भारत की स्वतंत्रता के पक्ष में माहौल बनाया। वे जर्मनी के स्टटगार्ट नगर में ट्वेंटी सेकेंड अगस्त नाइनटीन सेवन जीरो में हुई सातवीं अंतर्राष्ट्रीय सोशलिस्ट कांग्रेस में भारत का प्रथम तिरंगा राष्ट्र ध्वज फहराने के लिए सुविख्यात हुई। अगर यहाँ पे क्वेश्चन एग्जैक्ट क्या था, जिनको याद है कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन, बेरियम पर ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है? तो देखिए बेरियम पर ऑक्साइड का फॉर्मूला पूछा गया, तो बेरियम पर ऑक्साइड का फॉर्मूला हो जाएगा बी ए ओ टू।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि म्यांमार की मुद्रा, म्यांमार की मुद्रा बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, म्यांमार क्यात हो जाएगा, क्यात इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, सती प्रथा को किस वायसराय ने खत्म किया? बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन ये। अठारह सौ उनतीस की ये बात है, वायसराय लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सती प्रथा को समाप्त करने का ऐलान किया था। इनके साथ में जो एक भारतीय शामिल थे उनका नाम आपको कमेंट में बताना है, उनके सहयोग से ये काम हुआ था। और यहाँ पे वायसराय पूछा गया है तो लॉर्ड विलियम बेंटिक आपका करेक्ट हो जाएगा आंसर। अगला क्वेश्चन, गंगा नदी की सहायक नदी कौन सी नहीं है, ये अगर पूछा है तो देखिए मूसी गंगा नदी प्रणाली की सहायक नदी नहीं है, ये ऑप्शन में था तो मूसी आपका करेक्ट होगा। रामगंगा, गंडक, कोसी, घाघरा, गोमती और सोन सहायक नदियां हैं। रामगंगा नदी बिजनौर जिले से यूपी में प्रवेश करती है। रामगंगा का उद्गम उत्तराखंड में होता है। ठीक है, तो ये थे आज के सभी क्वेश्चन। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस का। जय हिंद, जय भारत।